नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है टारगेट विथ nitish में। दोस्तों, आज के इस एपिसोड में हम देखेंगे कि जो 2020 का एमए पॉलिटिकल साइंस का एंट्रेंस हुआ था बीएचयू में प्रवेश के लिए, उसमें कौन-कौन से प्रश्न पूछे गए थे। और ये जो सभी प्रश्न है दोस्तों, ये 2020 के एंट्रेंस का है और आगामी जो 2021 में एमए का एंट्रेंस पॉलिटिकल साइंस के लिए होगा उसके लिए जो है काफ़ी उपयोगी है। इसके माध्यम से जो है आप आसानी से जो है मूल्यांकन कर पाएंगे, एनालिसिस कर पाएंगे कि किस प्रकार के प्रश्न BHU MA entrance political science में पूछे जा रहे हैं और उसी के अनुसार जो है आप अपनी तैयारी जो है जारी रख सकते हैं। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। बहुत कम समय में हम देख लेंगे कि जो 120 क्वेश्चन 2020 के एंट्रेंस में पूछे गए थे वो कौन-कौन से क्वेश्चन थे। तो दोस्तों आपके स्क्रीन पर दिख रहा है क्वेश्चन नंबर 1, माल्सबरी का राक्षस किसे कहा गया था? Who was called the monster of Malmesbury? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों हॉब्स। चार ऑप्शन दिए गए हैं, आप देख पा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है दोस्तों, which of the following types of alienation was not advocated by Marx? निम्न में से कौन से अलगाववाद की वकालत मार्क्स ने नहीं की? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एलियनेशन फ्रॉम द स्टेट, यानी कि राज्य से अलगाव। चारों ऑप्शन यहाँ बोलने की जरूरत नहीं है क्योंकि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, आसानी से पढ़ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 है, निम्न में से किसने 1906 में इस विचार का प्रस्ताव औपचारिक रूप से किया था कि मुस्लिम लीग एक राजनीतिक संगठन है? राइट आंसर हो जाएगा नवाब सलीमुल्लाह खान। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 4 है, निम्न में से कौन सी शब्दावली ऊपरी गतिशीलता से संबंधित है? Which of the following term is associated with upward mobilisation? इसका राइट आंसर हो जाएगा संस्कृटाइजेशन, यानी कि संस्कृतिकरण। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 5, प्रशासन में पारिस्थितिकी की वकालत सर्वप्रथम किस विचारक ने की? राइट आंसर हो जाएगा Fred W Riggs. Question number 6 है, the idea of nationalism in terms of imagined communities was given by. काल्पनिक समुदायों के संदर्भ में राष्ट्रवाद का विचार किसने दिया है? राइट आंसर हो जाएगा बेनेडिक्ट एंडरसन। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 7 है, अभिजन सिद्धांत का वर्णन किसकी कृतियों में नहीं है? तो ये चार ऑप्शनों में से इसका सही उत्तर है रूसो। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 8 है, हित एकीकरण का कार्य संपन्न किया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा पॉलिटिकल पार्टीज द्वारा।
क्वेश्चन नंबर नाइन है, how many parts of states are there in Manu's theory of state? Right answer हो जाएगा सेवन। क्वेश्चन नंबर दस है, Poona pact is also known as. Right answer हो जाएगा Gandhi Ambedkar pact. Question number ग्यारह है, ब्रिटेन की एसेटन समिति 1944 संबंधित है। राइट आंसर हो जाएगा ट्रेनिंग से। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, निम्न में से कौन सी सत्ता प्रणाली का प्रतिपादक मैक्स वेबर नहीं था? इसका राइट आंसर हो जाएगा conservative authority system. Question number तेरह है, किसने कहा कि धर्म के बिना राजनीति पूर्ण गंदगी है जिससे बचना चाहिए? राइट आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी। क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्न में से कौन कैबिनेट योजना का मुख्य प्रतिभागी नहीं था? राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड वेवेल। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, प्लेटो का साम्यवाद किससे संबंधित है? ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा वाइफ एंड प्रॉपर्टी, पत्नी एवं संपत्ति से। क्वेश्चन नंबर सोलह है, the book Homo Hierarchicus is written by. Right answer हो जाएगा लुइस ड्यूमोंट। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, यह वाक्य सामानों में प्रथम निम्न में से किसके साथ जुड़ा हुआ है? तो राइट आंसर हो जाएगा प्राइम मिनिस्टर, ये ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर से जुड़ा हुआ है। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, निम्न में से कौन से राष्ट्र को एक समय सोते हुए राक्षस के समान माना गया था? राइट आंसर हो जाएगा चाइना। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, Marbury versus Madison case in the US laid the foundation for. Right answer हो जाएगा judicial review. Question number twenty जो है मैच द फॉलोइंग है, इसमें जो है जॉन रॉल्स हैं, मिशेल फूको है, एंटोनियो ग्रामसी है, जे एस मिल हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वन का बी, यानी कि जॉन रॉल्स जो है पॉलिटिकल लिबरलिज्म से है। कुछ और दो का ए हो जाएगा, मिशेल फूको जो है वो मैडनेस एंड सिविलाइजेशन से संबंधित है। तीन जो ऑप्शन है एंटोनियो ग्रामसी, ये जो है डी नंबर से संबंधित है, यानी कि प्रिजन नोटबुक से। और जो चौथा बचेगा जे एस मिल, ये सिस्टम ऑफ लॉजिक से संबंधित है। तो राइट आंसर ये हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, Vitalism is found in. Right answer हो जाएगा यूनाइटेड किंगडम।
क्वेश्चन नंबर 22 है, कौन सी प्रक्रिया संयुक्त राज्य अमेरिका के सुप्रीम कोर्ट में अपनाई जाती है? तो राइट आंसर हो जाएगा ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ, कानून की उचित प्रक्रिया। क्वेश्चन नंबर 23 है, निम्नांकित घटनाओं को कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित कीजिए। Formation of Muslim League, formation of Swaraj Party, All India Trade Union Congress, formation of Indian National Congress. तो आप जानते हैं कि जो मुस्लिम लीग है उसकी स्थापना जो है दिसंबर 1906 में हुई थी और फॉर्मेशन ऑफ स्वराज पार्टी जो है वह 1923 में हुई थी। All India Trade Union Congress की स्थापना जो है 1920 में हुई थी और formation of Indian National Congress की अगर बात करें तो ये 1885 में हुई थी। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कि सबसे पहले इसमें जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस 1885, उसके बाद मुस्लिम लीग का निर्माण 1906, तीसरे नंबर पे हो जाएगा अखिल भारतीय व्यापार संघ कांग्रेस की स्थापना 1920 और लास्ट हो जाएगा फॉर्मेशन ऑफ स्वराज पार्टी यानी कि 1923। तो 4 1 3 2 राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 24 है, निम्नांकित देशों में से किसमें एक सदनीय व्यवस्थापिका है? राइट आंसर हो जाएगा चाइना। क्वेश्चन नंबर 25 जो है आप देख रहे हैं कि गलत युग्म को इंगित करना था, सेवा टीचर्स जो है इसमें गलत युग्म है, बाकी सभी सही हैं। क्वेश्चन नंबर 26 है, वह सिद्धांत जिस पर स्विस कार्यपालिका आधारित है। राइट हो जाएगा कोलिजिएट, जिएट। राइट आंसर हो जाएगा कोलिजिएट। क्वेश्चन नंबर 27 है, which one is the correct match among the following. Right answer इसका क्या हो जाएगा? Switzerland Christian Democratic People's Party, क्योंकि स्विट्जरलैंड में ये पार्टी है और बाकी सब पार्टी जो है मैच नहीं कर रही हैं। The concept of hegemony was developed initially by, right answer हो जाएगा Antonio Gramsci. Question number 29 है, निम्न में से कौन सा निष्पादन बजट का भाग नहीं है? राइट आंसर हो जाएगा कैटेगरी। क्वेश्चन नंबर 30 है, गलत जोड़े को पहचानिए। तो स्विट्जरलैंड की संसद का नाम डायट नहीं है, इसलिए जो है ये गलत हो जाएगा और बाकी सभी मिलान सही हैं। क्वेश्चन नंबर 31 है, निम्न में से किसने भारतीय संसद में सर्वप्रथम लोकपाल विधेयक प्रस्तुत किया था? राइट आंसर हो जाएगा L M Singhvi. Question number 32 है, अमेरिका में फिलिबस्टरिंग इनमें से किन अधिकारों से संबंधित है? राइट आंसर हो जाएगा स्पीच एंड एक्सप्रेशन, यानी कि अभिव्यक्ति एवं बोलने से।
क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, जॉन लॉक के अनुसार निम्न में से कौन प्राकृतिक अधिकार नहीं है? तो राइट आंसर हो जाएगा इक्वलिटी। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, राजनीतिक दलों में कुलीन तंत्र का लौह नियम के प्रतिपादक कौन थे? तो राइट आंसर हो जाएगा रॉबर्ट मिसेल्स। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, इनमें से किस सामाजिक चिंतन ने, चिंतक ने तीन प्रकार की सत्ता के बात कही थी? राइट आंसर हो जाएगा मैक्स वेबर। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, राजनीतिक दल एवं दबाव समूह के मध्य अंतर केंद्रित है। तो राइट आंसर हो जाएगा स्ट्राइविंग फॉर पावर, सत्ता हेतु संघर्ष। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, यह किसने कहा था राज्य व्यक्ति की बड़ी छवि है? तो राइट आंसर हो जाएगा प्लेटो। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, सर्वोच्च न्यायालय की सलाहकार राय किसके द्वारा मांगी जा सकती है? राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति, प्रेसिडेंट। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, pro changers and no changers was the idea behind the formation of. Right answer हो जाएगा स्वराज पार्टी। क्वेश्चन नंबर चालीस है, तृतीय मिनोब्रुक सम्मेलन के मुख्य संयोजक थे। राइट आंसर हो जाएगा Rosemary O'Leary. Question number इकतालीस है, लोक प्रशासन के क्षेत्र के संबंध में पोस्टकार्ब धारणा के प्रवर्तक हैं। राइट आंसर हो जाएगा लूथर गुलिक। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, who advocate theory X and theory Y in public administration? Right answer हो जाएगा डगलस मैकग्रेगर। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है, गलत युग्म को इंगित इंगित कीजिए। राइट आंसर हो जाएगा बांग्लादेश, शेख हमीना नहीं शेख हसीना होना चाहिए यहाँ, इसलिए ये गलत हो गया है। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, one for all and all for one, who said this referring to collective security? Right answer हो जाएगा Hans J Morgenthau. Question number पैंतालीस है, the oppose opposite of spoil system is. Right answer हो जाएगा मेरिट सिस्टम। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, माउंटबेटन योजना को इसमें इससे भी जानते हैं। तो राइट आंसर होगा तीन जून योजना। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, विभिन्न समूहों एवं संघों के मध्य शक्तियों को साझा करने का सिद्धांत शक्ति के किस सिद्धांत पर आधारित है? राइट आंसर हो जाएगा बहुलवादी सिद्धांत। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस जो है, political system, political development, political culture, political आधुनिकीकरण। तो राइट आंसर हो जाएगा वन का डी, डेविड ईस्टन। पॉलिटिकल विकास का जो है ए हो जाएगा लुसियन पाई। पॉलिटिकल कल्चर जो है सिडनी वर्मा हो जाएगा और राजनीतिक आधुनिकीकरण जो है आई भी जो इसमें है वो हो जाएगा Samuel P Huntington, right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनचास है, prayers petition and protest were the policies and programme of, right answer हो जाएगा नरमपंथी, जिसे आप उदारवादी के नाम से भी जानते हैं। क्वेश्चन नंबर पचास है, किसने शक्ति को तीन आयामी मार्ग के रूप में परिभाषित किया है? राइट आंसर हो जाएगा स्टीवन लुक्स, राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, जवाहरलाल नेहरू प्रथम बार कांग्रेस के अध्यक्ष कब निर्वाचित हुए? तो राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ उनतीस में। क्वेश्चन नंबर पचास है, बावन है, किसने विधि के शासन की व्याख्या की है? तो राइट आंसर हो जाएगा डाइसी। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, निम्न में से किसने परमाणु अप्रसार संधि पर हस्ताक्षर किए? राइट आंसर हो जाएगा ईरान। क्वेश्चन नंबर चौवन है, the home rule league movement in India was started by, तो राइट आंसर हो जाएगा एनी बेसेंट और तिलक द्वारा। क्वेश्चन नंबर पचपन है, राज्य के सरकारीकरण की बात कौन कहता है? राइट आंसर हो जाएगा मिशेल फूको। क्वेश्चन नंबर छप्पन है, शीत युद्ध के दौरान सुअर की खाड़ी किस संकट से जुड़ी है? राइट आंसर हो जाएगा क्यूबा संकट से जुड़ी है। क्वेश्चन नंबर संतावन है, कौन जो है सही जोड़ा नहीं है? तो सर्टियोरेरी जो है टू कर्टेल, ये जो हो जाएगा राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर अंठावन है, एक वाक एक बार अध्यक्ष हमेशा के लिए अध्यक्ष किसके लिए प्रयुक्त होता है? तो आप सभी जानते हैं कि जो ब्रिटेन में हाउस ऑफ कॉमन्स होता है उसके स्पीकर के लिए, तो हाउस ऑफ कॉमन्स आम सदन, इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, विधायिका कार्यपालिका की शक्ति का सम्मिश्रण किसकी विशेषता है? तो राइट आंसर हो जाएगा parliamentary system. Question number sixty है, निम्न में से कौन सी पुस्तक एफ डब्ल्यू टेलर द्वारा नहीं लिखी गई थी? तो राइट आंसर हो जाएगा सामान्य और औद्योगिक प्रबंधन। तो दोस्तों ये रहा 2020 MA Political science से जो प्रश्न एंट्रेंस में बीएचयू में पूछे गए थे उसका ये पहला भाग, जिसमें 60 प्रश्नों का उत्तर जो है मैंने आपके सामने रखा और साथ ही साथ प्रश्नों को भी बताया। तो इससे जो है अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है तो आप सेकेंड पार्ट के लिए जो है कमेंट सेक्शन के माध्यम से हमें ज़रूर बताइए। इस एपिसोड से चाहूँगा इजाज़त, अपने दोस्त यानी nitish कुमार को दीजिए इजाज़त। तब तक के लिए सुविधा, नमस्कार, मिलते हैं अगले पार्ट।